उत्पाद विभाग की टीम ने मिले सुराख की अधार पे अगमकुआ पोलिस के सहयोग से छोटी पहाड़ी इस्तित एक मदान में एक गोदाम में छापे मारी कर भारी मातरा में स्प्रिट बरामद की है संभावना जदाई जा रही है कि स्प्रिट की खेप जहरीली शराब बनाने में उपयोग में लाया जा रहा था इसका नालंदा में हुए जहरीली शराब कांट से भी कनेक्शन है बुदबार की देर शाम नालंदा से आई उतपाद विभार की टीम ने पतना टीम के साथ मिलकर छोटी पहाडी इस्तित पर शुराम रोडवेज के गोदाम में छापे मारी शुरू की जहां से चार ड्रम स्प्रिट बरामद की गई है मौके पे चार लोगों को हिरासत में लेकर पोलिस पूछ ताच करने में चुट गई है सहायक उतपाद आयोक्त क्रिश्न कुमार साहा ने बताया के परशुराम रोडवेज के गोदाम में प्लास्टिक के चार बरे ड्रम में लगबग 880 लीटर स्प्रिट बरामद किया गया है गोदाम में स्प्रिट मिलने के बाद अगमकुआ पुलिस और नालंदा से आयोतपाद विभाद की टीम ट्रांसपोर्ट के कार्याले में कागजातों को खांगाल रही है और साथी कर्वियों से पूछताज भी कर रही है घटना के बारे में बताया जा रहा है कि दूसरे प्रदेश्रे स्प्रिट मंगा कर इस ट्रांसपोर्ट के जरिये उसे नालंदा भेजा जाता था सहाइक उत्पाद आयूट का कहना है कि एदिस्प्रिट किसी अन्य काम के लिए मंगाया जाता है तो उसके लिए लाइसेंस जरूरी है लेकिन अभी तक नालाइसेंस मिला है और नहीं माल का बिल्टी गोदाम में है देखिए है कि 14 तारीक को जो है रात में नलंदा में जो घटना घटि थुई तो उसके तहम में जाने के लिए हम लोग लागतार चापमारी कर रहे हैं और घटना किसी अधार पर घटि कहां से वह इस्पीट आया कैसे वह सराब बना तो लागतार चापमारी हो रही है हैं हम लोग तो उससे पता चला कि वह मसीन और साक्ष मिचा रहा था जला रहा था तो उससे समय अध्जले इस्तिति में ही पकर के उसको जिन लगर साइट की हैं तो उसी के दोड़ा सुचना मिला कि टांसपोर्ट से इस्पीट आने के सुचना थी और तो उसका जोता है वह परम है और प्रतेक्श द्राम में जोता है 220 लिटर इसम रिचा है विचा कैसार एपनले इसंड निधा रही और इसी के वुरां से मिला है दो गोदाओं से एक में दो लिए दो ड्राम था जी अभी हम लोग पुष्टाच कर रहे हैं यहां का स्थानी मैनेजर से और उनका दोनों रेइस्टर से एसी साफ देख रहे हैं कि आया कब और कहा कहां डिस्ट्रिबूट रहे हैं जी अभी तो संदिक्तिन आदमी को हम लोग किये हैं और हैंडवर करेंगा पटना एक्साइज को